Hello and Assalamualaikum आज की कलास में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ English के 13 एहम sentences मैं ना सिर्फ आपकी इन sentences से practice करवाऊंगा बलके grammar की रूसे भी इन sentences की वजाहत करूँगा ताके आपको पता चल सके कि इन sentences में किस tense का इस्तेमाल किया गया है और इन sentences को आप कब और कहां बोल सकते हैं So without wasting of time, let's begin the class सबसे पहले है, हरकत ना करें Don't move Don't move या Do not move तुम जो करना चाहते हो करो Do whatever you want to do Do whatever you want to do मैं इनतिजार नहीं कर सकता I cannot wait I cannot wait जब भी sentence में किसी ability के जिकर होगा कि मैं ये कर सकता हूँ या मैं तैर सकता हूँ मैं दोड सकता हूँ मैं खेल सकता हूँ तो हम उसकी translation can से करेंगे अब यहाँ पर है कि मैं ये नहीं कर सकता तो यहाँ पे हम can के साथ note लगा देंगे क्योंकि यह negative sentence बन रहा है I cannot wait मोसम कैसा है How is the weather How is the weather मोसम बहुत खुशगवार है The weather is very fine The weather is very fine जैसे आपकी मर्जी As you like As you like यह काफी है That is enough That is enough क्यों नहीं Why not Why not Why का मतलब होता है क्यों मैं बहुत प्यासा हूँ I am very thirsty I am very thirsty Thirsty का मतलब होता है प्यासा तुम कहां थे Where were you आप से मिलकर खुशी हुई Nice to see you Nice to see you मैं कुछ नहीं कहूंगा I will say nothing I will say nothing मुझे ऐसा नहीं लगता I don't think so I don't think so तुम ये थी आज की कालास उमीद करता हूँ इस कालास में आपने बहुत कुछ नया सिखा होगा मैं इसी तरह की कालासिज हर रोज लेकर आता हूँ कल तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा